rishi sunak के ब्रिटेन में प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत में किसको हुआ दर्द? किसने उठाया भारत में माइनॉरिटी PM का राग? आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। साल 1940 में विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि अगर भारत आजाद हुआ तो वो राज करना नहीं सीख पाएगा, भूखों नंगों का देश है। आज उसी ब्रिटेन में उसी प्रधानमंत्री वाली गद्दी पर बैठा शख्स एक भारतीय मूल का है, जो खुद के हिंदू होने पर गौरवान्वित महसूस करता है। ऋषि सुनक के हिंदू चरित्र और ब्रिटेन में माइनॉरिटी समुदाय के आने की वजह से जहां भारत में आनंद और संतोष है, वहीं दूसरी ओर कई राजनीतिक पार्टियां भारत सरकार से सवाल पूछ रही हैं कि भारत में माइनॉरिटी PM क्यों नहीं? ऋषि सुनक के प्रधानमंत्री बनने पर भारत में खुशियां क्यों? दरअसल ऋषि सुनक जब पीएम के तौर पर शपथ लेने पार्लियामेंट हाउस गए तो उन्होंने भगवत गीता पर हाथ रखते हुए शपथ ली थी और अपने हिंदू होने पर गर्व महसूस किया था। ऋषि सुनक के प्रधानमंत्री बनने के बाद सनातन संस्कृति का डंका ब्रिटेन में बजने लगा है, परंतु पीडीपी के नेता महबूबा मुफ्ती और एआईएमआईएम के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि भारत में कोई माइनॉरिटी PM क्यों नहीं। महबूबा मुफ्ती और असदुद्दीन ओवैसी के पूछे सवाल से हमें भी एक सवाल नजर आ रहा है, माइनॉरिटी कम्युनिटी में सिख और ईसाई नहीं आते, अगर ऐसा है तो क्या भारत के पूर्व पीएम मनमोहन सिंह सिख नहीं थे क्या? भारत में माइनॉरिटी PM नहीं रहे? इस सवाल का जवाब हम आप पर छोड़ते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और TNN WORLD को Subscribe करें। धन्यवाद।